अंदर में आ गया हूँ और जैसे ब्रीडिंग सेटअप के अंदर में आता हूँ, ये मेल फीमेल दोनों बॉक्स के अंदर में ऑलरेडी है और ये
एक एक ऑलरेडी यहाँ पे है और ये सरप्राइजिंग रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है क्योंकि एक को फीमेल अभी सेक दे रहा है, अलग एकदम ऐसे करके कर के नेस्टिंग देखिए।
का वन चिक आज हम लोग इससे निकालने वाला है, निकालने वाले क्योंकि मेल फीमेल बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव मूड में है। तो सबसे पहले एक हम लोग ग्लव मुश्किल से नहीं, नहीं अरे रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ बस फ्रेंड फाइनली ये अफ्रीकन Grey के प्यारा चिक्स निकाल दिया हूँ। और देखिए जो मैं नोट कर रहा था baby, इसे मैं यहाँ रख देता हूँ क्योंकि इसे हैंड फीडिंग भी करना है। क्या हुआ? तो फ्रेंड फाइनली आज मेरे हाथ में ये क्या है, तो हाय फ्रेंड, जितने लोग भी हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं PARROT ABHISHEK, मैं अभिषेक करता हूँ स्वागत। और सारे मैकाउज अभी यहाँ पे है और ये तो अभी दो हैंड फीडिंग से सेल्फ फीडिंग। और अभी बारिश का सीजन बहुत है, बारिश बहुत ज्यादा हो रहा है। ये कॉकाटूस देखिए बारिश में कल इतना नहाया है, इतना नहाया है। अभी मैं इसको रूम में लेकर गया था, थोड़ा सूखा है बट अपने बॉडी को पूरा एकदम गंदा कर दिया क्योंकि बारिश यहाँ पे तीन दिनों से लगातार यहाँ पे बारिश ऑलरेडी हुए जा रहा है। फाइनली फ्रेंड मैं अभी लाया हूँ एक कार्टून बॉक्स। कार्टून बॉक्स लाने का मतलब है कि हंड्रेड परसेंट ब्रीडिंग से कोई baby निकालने वाला हूँ। क्या baby है वो भी दिखाऊंगा। फाइनली फ्रेंड सारे मैकाउज यहाँ पे ऑलरेडी आ गए हैं। ये भी सोच रहे हैं कार्टून बॉक्स क्यों लेके आया। कार्टून बॉक्स मतलब फाइनली फ्रेंड वो घड़ी आ गया जो अफ्रीकन Grey के जो चिक्स थे। फाइनली मैं देख रहा हूँ कि एक दो दिन से फादर मदर उतना फीडिंग नहीं करा रहा है। जो फादर मदर जब उतना फीडिंग नहीं कराता है तो हम लोग को, आप लोग को उसे अगर नेट बॉक्स से निकाल के अगर हम लोग उसे खुद से फीडिंग करते हैं वो बहुत अच्छा बर्ड्स का हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो फाइनली मैं अभी इसमें काट का थोड़ा सा रखा हूँ, जस्ट ये रखा हूँ, ये गुड़ा यहाँ पे रखा। इससे पहले ये लोग को उतारो, चलो जाओ उतरो उतरो, ऐ ऐ झमेला पर नहीं, झगड़ा नहीं करो, झगड़ा नहीं करो, चलो चलो जाओ जाओ। ये कौन है पीछे, जाओ चलो। तो ये अम्ब्रेला कॉकाटूस कल बहुत नहाया, इतना नहाया है कि बहुत ज़्यादा। यार झगड़ा नहीं करो, झगड़ा नहीं करो। देखिए अभी जैसे अम्ब्रेला कॉकाटूस को देखकर ये पूरा मैकाओ गुस्से में आ जा रहा है। तो ये कार्टून बॉक्स जस्ट यहाँ पे ला दिया हूँ, थोड़ा सा जस्ट ये दे दिया हूँ बर्ड्स के लिए। चलिए सबसे पहले ब्रीडिंग सेटअप से अपने बर्ड्स को निकालते हैं और वो दिखाते हैं।
अभी जस्ट
ब्रीडिंग सेटअप के अंदर मैं आ गया हूँ और जैसे ब्रीडिंग सेटअप के अंदर मैं आता हूँ, ये पहले मैं देखता हूँ ऊपर वाला, मैं भी इसे देख रहा हूँ कि ये मेल फीमेल दोनों बॉक्स के अंदर में ऑलरेडी है। और ये देखिए फीमेल का गुस्सा, और इसका नाम भी हम लोग ने बेहतरीन नाम रखे हैं। फीमेल और मेल का गुस्सा भी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मोड में आ रहा है। इसे मैं अब बंद कर देता हूँ। और इसका नाम बहुत ही प्यारा हम लोग ने रखा है रियो, एंड उसके साथ मतलब जो मेल है उसका नाम है रियो रखा हूँ, फीमेल का नाम रखा हूँ रीडी। और जहाँ से आज मेरे को चिक्स निकालना है उसे भी सबसे पहले अब उसे ओपन करते हैं जहाँ से मेरे को चिक्स अब निकालना है। फाइनली चिक्स निकालने से पहले मेल फीमेल को जस्ट एक हम लोग ने नोट करवा दिया कि हाँ कोई है। तो
और ये देखिए ये क्या पूरा एकदम ऐसे करके कर के नेस्टिंग, देखिए क्या नेस्टिंग किया है, यहाँ तक पूरा नेस्टिंग मटेरियल उठा दिया। वो
ये देखो फ्रेंड, नेस्टिंग यहाँ तक उठा दिया है। ये देखिए कोने में अफ्रीकन Grey का ये बहुत ही प्यारा चिक्स, और यहाँ पे वो चिक्स है। अगर कैमरा फोकस करूँ ये देखिए, और मेल फीमेल कितना ज़्यादा एग्रेसिव मूड में है। और ये पूरा नेस्टिंग ऐसा कर दिया है ना कि लग रहा है कि हाँ कि मतलब <laughs> जैसे मॉन्क के चिक्स में नेस्टिंग करता है उस तरह इस साइड को पूरा गेट को वो ढक दिया, क्योंकि यही गेट से मैं बार बार चेक करता था। और मेल फीमेल बहुत एग्रेसिव हो रहा। लाओ एक बार फाइनली वो देखिए फ्रेंड, ये देखिए अफ्रीकन Grey का, ये देखिए बहुत ही बेहतरीन ये प्यारा सा चिक्स अफ्रीकन Grey का वन चिक्स आज हम लोग इससे निकालने वाला है। तो चलिए बिना टाइम लेट नहीं किए सबसे पहले ये लेके आओ ग्लव्स से आज हम लोग ये चिक्स निकालने वाले, क्योंकि मेल फीमेल बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव मूड में है। तो सबसे पहले एक हम लोग ग्लव्स यूज करते हैं और ग्लव्स से चिक्स को निकालते हैं। मुश्किल से नहीं, नहीं, अरे रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। <coughs> बस फ्रेंड फाइनली ये अफ्रीकन Grey के प्यारा चिक्स निकाल दिया हूँ। और देखिए जो मैं नोट कर रहा था, जैसे ही आईज इसका ओपन हो गया है ना, आईज ओपन होने के बाद, रुकिए ये क्या पूरे बॉडी में, आईज ओपन होने के बाद अगर आप गौर से देखेंगे तो फादर मदर ने इसे फीड नहीं कराया, मतलब फीड जो है ना अब कराना छोड़ दिया। फादर मदर बिल्कुल ड्राई है। ये ड्राई होने के कारण से ये चिक्स हम लोग ने जल्दी से निकाल दिया। और नेस्टिंग देखिए क्या नेस्टिंग कर दिया है, मतलब ये पूरा नेस्टिंग को उठा के पूरा एक कॉर्नर में कर दिया कि ज़्यादा बर्ड्स को हम लोग डिस्टर्ब नहीं करेंगे। और उसके बाद बॉक्स लगा देंगे। आज के ये सरप्राइजिंग रिजल्ट है जो बहुत ही अच्छा सरप्राइजिंग रिजल्ट है अफ्रीकन Grey के ये स्मॉल baby. इसे मैं यहाँ रख देता हूँ क्योंकि इसे हैंड फीडिंग भी करना है। बहुत ही अच्छा एक अफ्रीकन Grey पैरोट के स्मॉल चिक्स कितना प्यारा लग रहा है ना ये चिक्स, जरूर कमेंट में बोले कैसा लगा। इसे यहाँ मैं रख देता हूँ। उसके संग और एक सरप्राइजिंग रिजल्ट और कुछ ही दिनों में आने वाला है, वो भी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। तो जब मैं इस बॉक्स को जब मैं खोल रहा हूँ तो यहाँ लाओ कैमरा, ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही जल्दी इस बॉक्स में भी सरप्राइजिंग रिजल्ट ऑलरेडी आने वाला, एक एक ऑलरेडी यहाँ पे है। और ये सरप्राइजिंग रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है क्योंकि एक को फीमेल अभी सेक दे रहा है, लगभग अभी अठारह से बीस दिन हो चुका है। तो यहाँ भी बहुत जल्दी सरप्राइजिंग रिजल्ट आने वाला है।
कैमरा ज़्यादा पास ले जाने में डर मुझे भी लग रहा है क्योंकि मेल फीमेल जो एग्रेसिव मूड में आ रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव मूड में आ रहा है।
फाइनली इसका भी वेट कर रहा हूँ कि इक्लेक्टस का भी कब रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि कुछ दिनों से देख रहा हूँ वेदर बहुत ही ठंडा होने के बाद देख रहा हूँ कि हाँ इसे भी दोनों में एक दूसरे को फीडिंग करना जो स्टार्ट कर दिया है, तो शायद ये भी बहुत जल्दी ब्रीडिंग में आ जाएगा। और आज का ब्रीडिंग भी बहुत अच्छा आपको लगा है। तो चलिए बिना टाइम लेट किए हुए अभी अफ्रीकन Grey छोटे baby के लिए हैंड फीडिंग थोड़ा सा कर लेता हूँ और हैंड फीडिंग उसे करवा देता हूँ।
चलिए अफ्रीकन Grey के स्मॉल जो baby जो आज निकाले हैं उसे लेकर आ गए हैं। और यहाँ पे सेटअप भी मेरा छोटा सा सेटअप यहाँ पे ऑलरेडी किया हुआ है। तो ये अफ्रीकन की ये स्मॉल चिक्स ये देखिए बहुत ही छोटा है और हम इसे इसमें रख दिए हैं, इसमें उसके पैर बहुत ही अच्छा से रहेगा। और अभी सेटअप में यहाँ पे जस्ट हंड्रेड वाट का बल्ब लगा दिए हैं क्योंकि वेदर बहुत ही ठंडा हो रहा है। संग में हम अपने अफ्रीकन के लिए यहाँ पे हैंड फीडिंग फार्मूला ऑलरेडी हम लोग ने यहाँ पे ले लिए हैं। तो चलिए मैं एक बार टेम्परेचर देख लेता हूँ, क्योंकि जब तक ला रहा था तब तक ये
प्यारा सा चीज, चलो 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 इधर आओ इधर आओ। तो ये देखिए क्या यार, देखिए क्या बेहतरीन से हैंड फीडिंग ले रहा है। इससे आप बोल सकते हैं कि आपका बर्ड कितना बेहतरीन एक्टिव है। ये देखिए वही
मैं अपने मैकाउ को हैंड फीडिंग दे दे रहा हूँ, क्योंकि इतना हैंड फीडिंग लगभग चालीस एम एल मेरे ये मैकाउ को दे रहा हूँ। और मैकाउ का चिक्स पहले से बहुत बड़ा हो गया है, इसलिए अभी इसे वहाँ से शिफ्ट करके इसे केज में भी शिफ्ट कर दिया हूँ। चलो चलो मेरे अफ्रीकन Grey के स्मॉल चिक्स को जस्ट यहाँ पे रख दिया हूँ। और आज एक ब्रीडिंग का बहुत ही अच्छा प्रोग्रेस हुआ है। तो आज का वीडियो यहाँ एंड करते हैं। जितने लोग भी parrot Abhishek फार्म देख रहे हैं, अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं अभिषेक इसी तरह आपके लिए वीडियो लाते रहूँगा। तो फ्रेंड धन्यवाद।